काफ़ी लोग ये कहते हैं कि अगर आप सुबह 12 बजे तक फल वगैरह खाते हैं तो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल हो जाएगा, डायबिटीज़ क्योर हो जाएगा, और अगर आप 12 बजे तक फल खाते हैं तो आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। तो इसी का आज हम लाइव टेस्ट करेंगे। आज मैं चार केले खाऊंगा। ये देखिए चार केले हैं मेरे पास। तो चार केले में खा के शुगर लेवल चेक करूंगा, मेरा शुगर लेवल कितना बढ़ता है, घटता है, सेम रहता है दो घंटे बाद। ठीक है, तो अभी जो टाइम हो रहा है वो पहले देख लेते हैं। अभी बारह बजा नहीं है, अभी ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट हो रहा है। आप देखिए ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट है। तो ये मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर होगा, क्योंकि मैं सुबह से अभी तक कुछ भी नहीं खाया है तो ये मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर होगा। अगर आप सुबह उठ के कुछ भी नहीं खाते हैं और जो आपका पहला टेस्ट होगा उसी को फास्टिंग कहते हैं, चाहे वो सात बजे हो, आठ बजे हो, नौ बजे हो, दस बजे हो, ये या फिर ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे हो, तो वो फास्टिंग ही कहलाएगा, क्योंकि मैंने अभी तक कुछ भी नहीं खाया है। ठीक है, तो अभी देखते हैं मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर कितना है। ओके, ये हमने निकाल दिया एक स्ट्रिप, और ये हमारा ग्लूकोमीटर तैयार हो गया है। एक प्रिक कर लेते हैं सबसे पहले, और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देख सकते हैं एक सौ तैंतीस है मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर, और काफ़ी लोगों का फास्टिंग ब्लड शुगर जो है काफ़ी हाई आता है। ठीक है, मेरा भी काफ़ी हाई आता है। इसको हाई मैं मानता नहीं हूँ, यही मैं आप लोग को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि फास्टिंग ब्लड शुगर सौ के नीचे रखने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर लोगों का फास्टिंग ब्लड शुगर जो है हाई आता है। बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, डॉन फिनोमिना हो सकता है, रात को हो सकता है आपने ठीक तरह से सोए नहीं हो, हो सकता है स्ट्रेस लेवल बढ़ गया हो, बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से फास्टिंग जो है वो सौ के ऊपर ही रहता है। और अगर आप चालीस, पैंतालीस, पचास साल पुरानी गाइडलाइंस देखेंगे तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि कहीं पे भी ये नहीं लिखा है कि सौ के नीचे फास्टिंग ब्लड शुगर रखना है। ठीक है, तो फास्टिंग मेरा वन थर्टी थ्री आया है, एक बार चेक कर लीजिए। और काफ़ी लोग ये कमेंट करके कह सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल भी नहीं है, ये टाइम इन रेंज है। टाइम इन रेंज क्या है? सत्तर से लेके एक सौ अस्सी। ठीक है, सत्तर से लेके एक सौ अस्सी तक अगर आपकी ब्लड शुगर रहती है तो वो टाइम इन रेंज है, आपके ऑर्गन को डैमेज नहीं करेगा। तो अभी मैं चार केले खाऊंगा और इसको वज़न करके भी दिखा देते हैं। ज़्यादातर लोग ये गलती करते हैं कि चार केले जो है या केले जो भी है ये छिलके के साथ मेजर कर लेते हैं। छिलके के साथ आपको मेजर नहीं करना है, आपको मेजरमेंट करनी है छिलका को निकाल के। ठीक है, तो चार केले मैं खाऊंगा।
और इसको पहले ऑन कर लेते हैं। ये ज़ीरो हो गया। और छिलके को निकाल के फिर आपको वज़न करके देखना है कि कितना वज़न होता है, ठीक है। हमेशा छिलका निकाल के वज़न करिए, ना कि छिलके के साथ, ठीक है। ये देखिए, तो एक केला जो है तकरीबन 60 ग्राम के आसपास है, 60 ग्राम्स, ठीक है। तो ये पूरा मैं मेजर करूँगा। केले का साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है कितना वज़न होगा, कितना कार्बोहाइड्रेट होगा। और इसके ग्लाइसेमिक इंडेक्स उतना ज़्यादा नहीं है, 51 है, लो कैटेगरी में आता है। लेकिन अगर आपने कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ले लिया तो ग्लाइसेमिक लोड ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो इस पे आपको ध्यान देना है। तो मैं 4 केले जो है आज खाऊंगा। 4 केले का मेजरमेंट करके देख लेते हैं कितना होता है। तो ये 245, 245 यानी कि 250 ग्राम केला हो गया। आप समझ लीजिए ये 250 ग्राम केला हो गया है, ये जो मैंने मेजर किया है, ठीक है। इसको आप साइड कर लेते हैं। तो दोस्तों ये 245 ग्राम का केला है एग्जैक्टली, ठीक है ना। 250 मान के चलिए, 250 ग्राम, और 100 ग्राम में 23 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट होता है। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए कि इसमें कितना कार्बोहाइड्रेट होगा। और काफ़ी लोगों का ये मानना है कि अगर आप इतना भी खा लेंगे तो आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। इनफैक्ट इससे ज़्यादा रिकमेंड करते हैं खाने का, ठीक है। लेकिन मैं 250 ग्राम के आसपास खा रहा हूँ। आपके सामने अभी खाऊंगा और 2 घंटे बाद शुगर लेवल चेक करूँगा, फिर देखूँगा मेरा शुगर लेवल कितना आता है। तो दोस्तों मैंने 250 ग्राम केला खा लिया है। 250 ग्राम जो है वो बिना छिलके का है। जब भी आप कोई भी फल मेजर करते हैं, अगर उसका छिलका होता है तो हमेशा उसका छिलका निकाल के फिर मेजर करिए, वो एक्चुअल मेजरमेंट होता है। और मैंने छिलका निकाल के 250 ग्राम केला लिया था, ठीक है। अभी टाइम देखते हैं क्या टाइम हो रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी तक 12 नहीं बजा है, तो 12 बजे का पहले मैंने खा लिया है। ग्यारह बज के पचपन मिनट हो रहे हैं, ठीक है।
ग्यारह बज के पचपन मिनट हुआ है, मैंने चार केले खा लिए। आज का मेरा यही नाश्ता होगा और मैं ठीक दो घंटे बाद चेक करूँगा और देखूँगा कि मेरा शुगर लेवल बढ़ता है या घटता है। फास्टिंग मेरा 133 था, दो घंटे बाद देखूँगा कि 133 से कितना बढ़ता है या घटता है या उतना ही रहता है। तो मैं मिलूँगा आप लोगों से दो घंटे बाद। तो दोस्तों एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है मुझे चार केले खाए हुए। चार केला जो है वो मैंने मेजर किया था, ढाई सौ ग्राम के आसपास था, 245 ग्राम एग्जैक्टली था, तो ढाई सौ मान के चलते हैं, ठीक है। उसमें 60 ग्राम से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होगा। और अभी टाइम देख लेते हैं, मैंने जो ख़त्म किया था केला खाना वो ग्यारह बज के पचपन मिनट में था और अभी टाइम देखते हैं। अभी देखिए एक पचपन से ज़्यादा हो गया है, यानी कि दो बजने वाला है, यानी कि दो घंटा हो चुका है, ठीक है। दो घंटा से दो तीन मिनट ज़्यादा है। तो हमेशा जब खाना ख़त्म करेंगे उसके दो घंटे बाद आपको शुगर लेवल चेक करना है। तो आइए देखते हैं शुगर बढ़ता है घटता है क्या होता है, पता चल जाएगा। आपके सामने लाइव कर रहा हूँ सारा चीज़। तो ये तैयार हो गया देखिए। तो अभी हम प्रिक करते हैं, ठीक है। हाँ यार ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये खून आ चुका है, अब इसको लेते हैं और ये काउंटडाउन शुरू हो गया है। तो आप देखिए दो घंटे बाद 112, फास्टिंग में मेरा 133 था और दो घंटे बाद 112 आ गया है और मेरा शुगर लेवल काफ़ी कम हो गया है, ठीक है। एक बार फिर से देखिए, चार केला खाने के बाद 112। अब इसका रीज़न बताता हूँ मैं आपको, आपको रीज़न बताता हूँ कि मेरा चार केला खाने के बाद भी शुगर लेवल क्यों नहीं बढ़ा, ठीक है। ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है, किसी का बढ़ता है किसी का घटता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों में आपका शुगर लेवल जो है घटेगा। इसका रीज़न है और इसी का फ़ायदा काफ़ी लोग उठाते हैं। बहुत सारे लोग आपको कहेंगे जितनी मर्जी केला खाइए, जितनी मर्जी केला खाइए, जितनी मर्जी फल खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। आपके सामने है, मैंने चार केला खाया था, मेरा 133 था और अभी 112 आ गया। रीज़न क्या है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जो आप फ्रूट्स खाते हैं उसमें फ्रुक्टोज होता है, ना कि ग्लूकोज, और जो ये स्ट्रिप से आप मेजर कर रहे हैं वो ग्लूकोज है, ठीक है। और इसीलिए जो है आपका ब्लड शुगर रीडिंग जो है बहुत कम आता है। जब भी आप 12 बजे तक फल खाएंगे आपका शुगर लेवल कम आएगा, ज़्यादातर लोगों में कम आता है। आप भी ये एक्सपेरिमेंट ट्राई करके नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि 4 केला खा के क्या आपका शुगर लेवल बढ़ा है या घटा है, ठीक है। जिसका इंसुलिन रेजिस्टेंस होगा, जिसको हाई डायबिटीज़ होगा, उनका शुगर लेवल ज़्यादातर समय बढ़ा हुआ आएगा। लेकिन एक नॉर्मल इंसान या प्री डायबिटीज़ जिसको है या फिर बॉर्डर लाइन पे है तो उनकी शुगर लेवल कम आ जाती है, ठीक है। क्योंकि इसको आप मेजर कर रहे हैं ग्लूकोज और जो आपने खाया फ्रुक्टोज, और फ्रुक्टोज मेटाबोलाइज होने में बॉडी में समय लगता है। तो इसका तरीका है कि जब भी आप ऐसे 2 घंटे बाद चेक करें तो फिर 3 घंटे 4 घंटे बाद दोबारा से आप प्लीज़ एक बार फिर से चेक कर लीजिए, ठीक है। तब आपको एक्चुअली पता चलेगा कि आपका शुगर लेवल जो है वो बढ़ा हुआ है या नहीं है, क्योंकि फ्रुक्टोज से भी ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, लेकिन वो समय लगता है, उस प्रोसेस में काफ़ी समय लगता है, 5 घंटे 6 घंटे 7 घंटे 8 घंटे भी हो सकता है, ठीक है। तो आपका शुगर लेवल हो सकता है कि 2 घंटे बाद ना बढ़े, लेकिन 5-6 घंटे बाद बढ़ सकता है। और मैंने एक और वीडियो बनाया है केले के ऊपर, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो ज़रूर देखिए। उस वीडियो में मैंने डिटेल में समझाया है कितना केला खा सकते हैं, कब खा सकते हैं, कैसे खा सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपकी शुगर लेवल ना बढ़े। एक वीडियो मैंने और बनाया है फैटी लीवर के ऊपर, क्या फैटी लीवर होता है अगर आप बहुत ज़्यादा फल खाते हैं या फैटी लीवर में फल खाना चाहिए, तो वो वीडियो भी ज़रूर देखिए। अगर आप ज़्यादा मात्रा में फल खाएंगे और इस तरह से अगर आप साल 2 साल 3 साल तक अगर आप 12 बजे तक लगातार इस तरह से फल खाते रहेंगे तो हो सकता है कि आपका शुगर लेवल तो कम रहे, लेकिन फ्यूचर में आपको फैटी लीवर की शिकायत हो सकती है और फैटी लीवर हो गया तो फिर आपका डायबिटीज़ भी बढ़ेगा। ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स मैं रोज़ देखता हूँ जो इसी प्रोसेस को वो फॉलो करते हैं, ढेर सारा फल खाते हैं शुरू में और उनकी एच बी वन सी धीरे धीरे घटने लगता है, शुगर घटने लगता है, साल 2 साल तक घटा हुआ रहता है और 2 साल बाद फिर fatty liver, H B one C सब कुछ बढ़ा हुआ आता है, ठीक है। तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने 4 केला खा के आपका शुगर लेवल कितना आया, क्योंकि अगर आप सिर्फ मेरे को देख के सीखते रहेंगे तो नहीं होगा, आपको खुद भी एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपका शुगर लेवल कितना आया है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को ये नॉलेज मिल सके कि 4 केला खाने के बाद भी आपका शुगर लेवल घट सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। इससे ये नहीं पता चलता है कि आपकी एक्चुअल रीडिंग क्या है, क्योंकि आपने खाया है फ्रुक्टोज और आप चेक कर रहे हैं ग्लूकोज, तो ये कई बार मिसलीडिंग हो जाता है और बहुत सारे लोगों के शुगर बढ़ भी जाता है, ठीक है।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आपका कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।